Hello friends and welcome to our channel. तो फ्रेंड्स आज है हमारा Limits का पार्ट थ्री और इस वीडियो में हम definition of limit, left and right limit of function, उसकी डेफिनेशन देखेंगे और examples देखेंगे। इसके पहले दो वीडियो में, पहले दो पार्ट में हमने क्या इंट्रोडक्शन टू Calculus और आइडिया ऑफ Limits के ऊपर बात की थी कि Limits क्या है और उसको टेबुलेशन मेथड से और ग्राफिकल मेथड से कोई function दिया और उसका limit कैसे फाइंड कर सकते हो, उस पर बात की थी। तो अब हम इस वीडियो से हम फॉर्मल डेफिनेशन पे आते हैं, जो limit की डेफिनेशन है और उसकी क्यों ज़रूरत हुई वो भी हम देखेंगे स्टार्टिंग में। तो मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए, क्योंकि ये बहुत सारे बच्चों के कॉन्सेप्ट में कंफ्यूजन होती है। So let's start. So far we had inferred certain limits by observing some tabulated values and graphs. तो हमने सर्टेन Limits को इन्फर्ड किया, हमने जाना कैसे, टेबुलेटेड मेथड को ऑब्जर्व करके और ग्राफ को ऑब्जर्व करके। But in practice it is not possible even in simple examples and this tabulation may even mislead. कि कोई सिंपल एग्जांपल में भी कभी-कभी क्या होता है कि ये टेबुलेशन मेथड और ग्राफिकल मेथड मिसलीड कर सकते हैं। कोई सिंपल function हो उसके बावजूद भी आप उसका limit नहीं फाइंड कर, कर पाएंगे, ना तो आप टेबुलेटेड मेथड से फाइंड कर पाएंगे, ना आप ग्राफिकल मेथड से फाइंड कर पाएंगे। तो ऐसा एग्जाम्पल भी है, यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया है कि find the limit of function sine one by x when x tends to zero. अब इसका limit फाइंड करना है। अब जब इसका limit आप फाइंड करने जाएंगे तो आपको तीन आंसर्स मिलेंगे। देखो यहाँ पे मैंने लिखा भी है कि sine one by x is equal to zero when x is one upon k pi. देखो यहाँ पे रख के भी अब दिखा देता हूँ कि भाई साइन वन बाई एक्स, अब एक्स की बजाय क्या लिखा है हमको one upon k pi, therefore क्या हो जाएगा साइन के पाई मतलब ऊपर चला जाएगा one upon one upon k pi x की बजाय। सो हमारा which is equal to sine k pi. और आपको पता है कि साइन के पाई मतलब साइन ज़ीरो या sine pi two pi three pi, इसकी सबकी वैल्यूज़ क्या होती है, ज़ीरो होती है। और एक्स टेंड्स टू ज़ीरो ही होगा क्योंकि ये है वन अपॉन के पाई, एक्स क्या है हमारा वन अपॉन के पाई। तो जैसा आप के की वैल्यूज़ बढ़ाते जाएंगे तो हमारा एक्स क्या होगा वो टेंड्स टू ज़ीरो हो जाएगा। तो आप अगर एक्स की वैल्यू ये ले, ये ले तो आपको sine x sine one by x zero मिलेगा। तो अगर आप एक्स की वैल्यू ये ले और आप इसमें पुट करेंगे तो आपको value sine x sine one by x की वन मिलेगी। अगर आप ये एक्स ये लेते हैं और अगर आप इस function में साइन वन बाई एक्स में रखते हैं तो आपको आंसर माइनस वन लगता है। मतलब आपको कोई परफेक्ट आंसर नहीं मिल रहा है, कभी ज़ीरो मिल रहा है, कभी वन मिल रहा है, कभी माइनस वन मिल रहा है, और सारे में एक्स टेंड्स टू ज़ीरो ही है।
ये सारे आप, क्योंकि यहाँ पे एम है, यहाँ पे एम है, जैसे एम की वैल्यू बढ़ती जाएंगी ये हमारा जो function है एक्स जो है वो टेंड्स टू ज़ीरो हो जाएगा। तो सारे में so limit of sine one by x when x tends to zero, तो उनके तीन अलग अलग आंसर आ रहे हैं, इसलिए ये पॉसिबल नहीं है। सिंपल एग्जांपल में भी हम limit नहीं फाइंड कर पाते, तो उसके लिए हमको डेफिनेशन की ज़रूरत होती है। सो, अगर हम अब हम डेफिनेशन समझने की कोशिश करते हैं, मैं पहले डेफिनेशन सिर्फ पढ़ लेता हूँ, फिर हम उसको थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। सो डेफिनेशन इस तरह से है, let f of x be a function define on a domain. एक function एफ ऑफ एक्स जो डोमेन डी पे डिफाइन हुआ है, कंटेनिंग सम इंटरवल। अब इस डोमेन में कोई इंटरवल है, समझ लो x one two x two, ऐसा कोई इंटरवल है। फिर कंटेनिंग ए, ये एक पॉइंट है, मतलब इस इंटरवल, ये जो इंटरवल है उसमें कोई एक पॉइंट है कंटेन होता है। But a may not be in the domain of f, पर ये जो पॉइंट है ए, ये एफ के डोमेन में हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। एक से इसलिए एग्जांपल ले लेते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि समझ लो कि f of x is equals to क्या है कि four x square minus two upon x minus two. अब यहाँ पे डोमेन में x not equals to two होगा, इस function में एक्स टू नहीं हो सकता। तो आप देख रहे हैं कि एक एफ ऑफ एक्स का डोमेन है जिसमें एक इंटरवल कंटेन होता है, वो उस, उस इंटरवल में ये पॉइंट है। ऐसा ज़रूरी नहीं, नहीं है कि ये पॉइंट डोमेन में हो, जैसे x not equals to two, ये टू जो है वो एफ के डोमेन में नहीं आता। तो ये बोलना चल रहा है। If for every epsilon greater than 0, there exists some delta greater than 0 such that whenever a minus delta less than x less than a plus delta when x not equals to a implies L minus epsilon less than, uh, f of x is greater than L minus epsilon and less than L plus epsilon. We say that the limit of f of x when x tends to a is equals to R और limit of f x as x tends to a is, is L. मतलब ये नोटेशन में और ये वर्ड्स में। तो ये डेफिनेशन हुई हमारी limit ऑफ a function की। फिर से मैं रीड कर रहा हूँ और फिर थोड़ा और समझने की कोशिश करेंगे। Let f of x be a function define on a domain containing some interval containing a, but a may not be in the domain of f. If for every epsilon greater than 0 there exists some delta greater than 0 such that whenever x is greater than a minus delta and less than a plus delta, x not equals to a implies f of x is greater than L minus epsilon and less than L plus epsilon. और ये कंडीशन फॉलो हो गई तो क्या होगा, हम क्या बोल सकते हैं कि we say that limit of f of x when x tends to a is L. So उसको मैं और सिंपल यहाँ पे लिख लेता हूँ कि क्या चाहिए होगा definition of limit में। तो हमको पहले चाहिए एक डेल्टा। पहले तो हम ये बोले थे कि for every epsilon, for every epsilon greater than zero, और ये एप्सिलॉन है ना बहुत छोटी वैल्यू होती है, मतलब zero point zero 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 one, मतलब ऐसी एप्सिलॉन की पॉजिटिव है पर बहुत छोटी वैल्यू है। For every epsilon greater than zero there exist, there exist delta greater than zero such that, सारे एप्सिलॉन के लिए कोई डेल्टा एग्जिस्ट करेगा वो वो भी पॉजिटिव होगा, सच दैट क्या होगा कि वेन एवर जब भी जब भी हमारा जो x है वो a प्लस डेल्टा, सॉरी यहाँ पे a माइनस डेल्टा आएगा, x जब हमारा होगा l a माइनस डेल्टा से बड़ा और a प्लस डेल्टा से छोटा, x जो होगा उसकी रेंज क्या होगी, a minus delta to a plus delta. Whenever जब भी ये होगा, इसका इम्प्लीकेशन क्या होगा, इसका इम्प्लीकेशन ये होगा कि हमारा जो function एफ ऑफ एक्स वो greater than L minus epsilon होगा and less than L plus epsilon होगा। ये डेफिनेशन का मीनिंग होता है। For every epsilon greater than zero there exist delta greater than zero such that जब भी x ये रेंज में होगा तो हमारा एफ ऑफ एक्स ये रेंज में होगा और हमारा जो limit of f of x होगा, limit of f of x when x tends to a वो हो जाएगा एल हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगी। सो फ्रेंड्स ये होगा हमारा definition of limit. अब हम क्या करते हैं कि इसको और अच्छे से हम एग्जाम्पल में समझ जाएंगे। डेफिनेशन को हमने समझ लिया है, एग्जाम्पल भी देखेंगे तो और क्लियर हो जाएगा आपको कॉन्सेप्ट। सो आगे बढ़ते हैं। See that delta greater than zero in any positive is any positive number. जो डेल्टा ग्रेटर देन जीरो कोई भी पॉजिटिव नंबर हो सकता है। Hence f of x can be brought as near to L as we please. हम function को एल के जितना चाहते हैं उतना करीब ले जा सकते हैं जैसा हम चाहते हैं। तो यहाँ पे कंडीशन भी लिखी है कि f of x minus L is greater than minus epsilon and less than epsilon. ये कुछ नहीं है, आपको हमने अभी देखा अपने डेफिनेशन में कि एफ ऑफ एक्स जो है वो क्या होगा, एल माइनस एप्सिलॉन से बड़ा और एल प्लस एप्सिलॉन से छोटा। अब इसमें क्या कर दिया है कि सब जगह माइनस एल कर दिया है, तीनों साइड माइनस एल कर दिया है, L minus epsilon minus L, तो minus L minus L cancel है, plus L minus L cancel, तो क्या बचेगा minus epsilon f of x minus L and less than epsilon. और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि mod of f of x minus L is less than epsilon, क्योंकि mod of a less than x का मीनिंग क्या होगा कि a is greater than minus x and less than x. तो जब भी माइनस और कोई भी ऐसी कंडीशन बने तो हम उसको ऐसे भी डिस्क्राइब, मॉड से भी डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो वही लिखा ही है यहाँ पे। और f of x minus S mod of f of x minus L less than epsilon, just by proper selection of delta such that, ये हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि भाई x minus a mod of x minus a is less than delta. तो हम डेल्टा कोई पॉजिटिव नंबर है और हम एफ ऑफ एक्स को जितना चाहते हैं जा सकते हैं उतना एल के करीब ले जा सकते हैं। क्या हमको करना पड़ेगा, बस डेल्टा डेल्टा का एक प्रॉपर सिलेक्शन करना पड़ेगा। Thus f of x can be brought as near to L as we please if we can choose delta greater than 0 such that x should be brought nearer to a. तो एफ ऑफ एक्स को हम एल के बहुत करीब ले जा सकते हैं, क्या प्रॉपर सिलेक्शन ऑफ डेल्टा करके, और वो क्या करेगा प्रॉपर सिलेक्शन ऑफ डेल्टा के हमको x को जो है वो a के करीब ले जाएगा, x a के करीब जाएगा और f of x L के करीब आएगा।
अब हमने definition of limit देख लिया, अब हम लेफ्ट limit ऑफ function की डेफिनेशन देख लेते हैं कि what is left limit of a function. तो मैं रीड कर देता हूँ पहले। If f of x is a function defined in some interval a minus h to a where h is greater than 0, तो उसमें definition of limit में हमने क्या देखा था कि एफ ऑफ एक्स डिफाइन होता है एक डोमेन में, पर हमने इसमें सीधा इंटरवल ही दे दिया भाई एफ ऑफ एक्स ये इंटरवल पे डिफाइन होता है। And if for every epsilon greater than 0 there exists delta greater than 0 such that f of x is greater than equals a greater than L minus epsilon and less than L plus epsilon whenever x belongs to a minus delta to a. तो definition of limit और इसमें बहुत ही बारीक फ़र्क है। लेफ्ट limit ऑफ function क्या फ़र्क है तो आप देख ही पा रहे हैं कि पहले तो हमने एफ ऑफ एक्स को सीधा एक इंटरवल में डिफाइन कर दिया, फिर तो सेम ही है कि for every epsilon greater than 0 there exists delta greater than 0 such that f of x is greater than L minus epsilon to and less than L plus epsilon whenever x belongs to a minus delta to a. पहले क्या था कि whenever a plus x is greater than a plus delta and less than a minus delta, तो इसका इम्प्लीकेशन ये आता था कि f of x is greater than L minus epsilon and less than L plus epsilon. बस इसमें यही चेंज आ रहा है कि अब ये नहीं है, अब है x belongs to a minus delta to a, मतलब x is greater than a minus delta L less than a, बस इतना ही फ़र्क आ रहा है। यहाँ से सॉरी ये a minus delta ये प्लस डेल्टा होगा, सॉरी, तो इसमें बस इतना ही चेंज आ रहा है और इसका इम्प्लीकेशन ये होगा। लेफ्ट limit और हमारा definition of limit में क्या फ़र्क है भाई, x belongs to a minus delta to a हो जाएगा इसके बजाय। इसका क्या मीनिंग होता है कि x minus a is less than delta, इसके बजाय ये आ जाएगा, बस इतना ही फ़र्क आता है लेफ्ट limit में। और हम राइट, right limit भी पढ़ेंगे तो इसमें क्या फ़र्क आ जाएगा कि x belongs to सब सेम रहेगा, x belongs to a to a plus delta हो जाएगा, बस इतना ही फ़र्क आएगा। और हमारा जो इंटरवल था जिसमें function डिफाइन हुआ, अभी function किसमें डिफाइन हो रहा है कि a minus h to a में डिफाइन हो रहा है, पर right limit में क्या हो जाएगा कि एफ ऑफ एक्स डिफाइन होगा हमारा a to a plus k में, where k is greater than 0। बस इतना ही फ़र्क आएगा हमारा लेफ्ट और right limit के डेफिनेशन में। तो फिर से पढ़ लेता हूँ। तो if f of x is a function defined in some interval a minus h to a where h is greater than 0 and if for every epsilon greater than 0 there exists delta greater than 0 such that f of x is greater than L minus epsilon less than L plus epsilon whenever x belongs to a minus delta to a and delta is less than h, और जो डेल्टा होगा हमारा h से छोटा होगा। We say that left limit of f of x, left limit of f of x is L और limit of f x when x tends to a minus is L.
ये लेफ्ट limit हो गया, हमने अभी पूरा समझ लिया, अभी राइट limit भी देख लेते हैं। If f of x is a function define on interval a to a plus k, मैंने यहाँ पे लिखा ही है a to a plus k where k is greater than 0 and for every epsilon greater than 0 there exists delta greater than 0 such that f of x is greater than L minus epsilon less than L plus epsilon whenever x belongs to a to a plus delta. मैंने यहाँ पे लिखा ही था। ये हमारा लेफ्ट limit के लिए, हमारा राइट limit के लिए, and delta is less than k, उसमें भी डेल्टा लेस देन एच था, इसमें डेल्टा लेस देन के है। Then we can say that right limit of f x is L when x tends to a plus और limit of f x when x tends to a plus is L. So ये हमारा होगा लेफ्ट limit और राइट limit की डेफिनेशन। इससे थोड़ा डेफिनेशन और आपको क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल है कि भाई find limit of three x plus two when x tends to two is equals to eight. इस function की limit फाइंड करो when x tends to two और इसका आंसर जो है वो एट आना चाहिए। सो let's start. Definition में हमने क्या देखा था कि for every epsilon greater than zero, for every epsilon greater than zero there exist delta greater than zero such that, such that whenever, whenever a minus delta x is greater than a minus delta and less than a plus delta, ये हमारी डेफिनेशन हमने पुट कर दी। अब हमको x की बजाय चाहिए f of x, क्या चाहिए यहाँ पे जो x है उसके बजाय हमको चाहिए f of x, वो आ जाएगा तो यहाँ पे जो भी वैल्यू होगी वो हमारा limit L हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो हमको ऐसा डेल्टा चाहिए for every epsilon greater than zero, हमको ऐसा डेल्टा चाहिए, क्योंकि मैंने देखा कि आपको डेल्टा सिलेक्ट करना पड़ेगा। Just by proper selection delta we can take the function f of x nearer to n, nearer and nearer to L. तो हम क्या करेंगे इस केस में, देखो यहाँ याद रखना है, क्या करना है कि x का हमारा जो कोफिशिएंट है वो क्या है थ्री, तो हम क्या करेंगे, हमको यहाँ पे मतलब थ्री चाहिए, ये हमारा टारगेट है। तो हम क्या करेंगे, डेल्टा को एप्सिलॉन बाय थ्री सपोज कर लेंगे। डेल्टा को एप्सिलॉन बाय थ्री सपोज करेंगे तो हमारा x की बजाय थ्री एक्स आ जाएगा। देखिए कैसे होता है। सो, यहाँ पे हमने ये डिफाइन कर दिया, let delta is, delta is equal to epsilon by three. तो इसमें ये कंडीशन भी सेटिस्फाई हो रही है, for every epsilon greater than zero, ये जो एप्सिलॉन है वो ग्रेटर देन जीरो होगा, there exist delta greater than zero. तो हम इस तरह से डिफाइन करने से हमारी जो ये पहली कंडीशन है वो सेटिस्फाई हो जाती है। अब हमको x की बजाय एफ ऑफ एक्स चाहिए, बस वही चाहिए। तो हम यहाँ पे डेल्टा की वैल्यू रख देते हैं कि डेल्टा क्या है, epsilon by three x a plus epsilon by three. और हमको यहाँ पे ए भी दिया है, ए क्या दिया है यहाँ पे टू दिया है, एक्स टेंड्स टू ए, तो यहाँ पे एक्स टेंड्स टू हमको टू दिया है, मतलब ए की वैल्यू क्या है टू, तो मैं टू रख देता हूँ। Therefore two minus epsilon by three Greater than x x is greater than two minus epsilon by three and less than two plus epsilon by three. LCM ले लेते हैं तो क्या होगा कि six minus epsilon by three x and six plus epsilon by three. अब हमको यहाँ से थ्री हटाना है, मतलब मैं सब जगह थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो यहाँ भी थ्री से मल्टीप्लाई, यहाँ भी थ्री से मल्टीप्लाई, यहाँ भी थ्री से मल्टीप्लाई, तो क्या होगा three three cancel, three three cancel, और यहाँ पे थ्री एक्स आ गया, तो हमारा हो जाएगा six minus epsilon less than three x greater than three x is greater than six minus epsilon and less than six plus six minus epsilon and six plus epsilon. तो हमको यहाँ पे मैंने बोला था ना मुझे एक्स की बजाय थ्री एक्स चाहिए, तो वो मेरा काम हो गया एप्सिलॉन बाई थ्री सपोज करने से। तो हमको आपको याद कर रखने के जो भी कोफिशिएंट हो एप्सिलॉन बाई उससे कोफिशिएंट कर दो, बस इतना ही आपको करना है। अब हमको एफ ऑफ एक्स के लिए चाहिए क्या चाहिए यहाँ पे, यहाँ प्लस टू भी है तो हमको प्लस टू चाहिए होगा। देयरफॉर क्या होगा कि six minus epsilon plus two कर देते हैं तीनों side, three x plus two and six plus epsilon plus two. तो देयरफॉर टू प्लस सिक्स क्या हो जाएगा हमारा, एट हो जाएगा, and three x plus two less than eight plus epsilon. तो देखो ये एफ ऑफ एक्स आ गया which is greater than L minus epsilon and less than L plus epsilon. तो हमारे एल की वैल्यू क्या आ गई, एट आ गई। तो वही हमको देखना था कि हमको वही चाहिए था कि limit of three x plus two when x tends to two is equals to eight. तो जैसे ही हम ए को टू रख दिया और डेल्टा को एप्सिलॉन बाई थ्री रख दिया, हमको हमारी कंडीशन मिल गई, मतलब हमारे ये सेटिस्फाई हो गया। तो ये होता है डेफिनेशन से सॉल्व करना। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। सो ये एग्जांपल ले लेते हैं, सेकंड एग्जांपल, जो ये इस एग्जांपल का प्रीवियस एग्जांपल का जनरल एग्जांपल है, और ये भी हम सॉल्व कर लेते हैं जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट बड़ा क्लियर हो जाएगा। तो हमारा एग्जांपल क्या है कि find the limit of the function, sorry find the limit of the function m x plus c where x tends to a is equals to m a plus c. ये हमको फाइंड करना है। पहले हमको पता ही है कि भाई for every epsilon greater than 0 there exists delta greater than 0 such that whenever whenever x is greater than a minus delta and less than a plus delta. तो हमने पहले ही बोला था कि x का जो भी कोफिशिएंट हो उस तरीके से हमको डेल सपोज कर देना है। पहले हम, और यहाँ पे x tends to ही है तो a का a ही रहेगा, तो वो चेंजेस नहीं आएगा। तो फर्स्ट हमको क्या करना है कि चूज, हमको डेल्टा को परफेक्ट सिलेक्शन करना है जिससे ये कंडीशन भी हमारी सेटिस्फाई हो जाए। तो डेल्टा को हम ले लेते हैं अभी, जो भी कोफिशिएंट हो एप्सिलॉन को उससे डिवाइड कर दो। अब यहाँ पे एम है तो एम पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, पर हमारा जो डेल है वो क्या है, ग्रेटर देन ज़ीरो। तो हम यहाँ पे अगर सीधा एम लिख देंगे तो नहीं चलेगा, क्योंकि एम पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, दोनों हो सकता है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड बाय मॉड एम करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा डेल्टा जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है, वो कंडीशन हमको याद रखनी है। तो हम जो भी कोफिशिएंट है उसको डिवाइड कर दो, पर अगर ऐसी कोफिशिएंट हो, जनरल कोफिशिएंट एम हो, जो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है, तो हमको मॉड लगाना पड़ेगा, क्योंकि डेल्टा जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है। सो इससे हमारा ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, for every epsilon greater than zero there exist del greater than zero. अब इसमें हमारा डेल की वैल्यू पुट कर देते हैं, तो डेल क्या है हमारा, a minus epsilon by mod m less than x less than a plus epsilon by mod m. तो हमने ये डेल की बजाय epsilon by mod m put कर दिया। अब क्या करेंगे कि तीनों साइड को एम से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारा हो जाएगा m a minus epsilon by mod m into m less than m x, m x is greater than this and less than m a plus epsilon by mod m into m. हमने कुछ नहीं किया, तीनों साइड हमने एम से एम मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि हमको पता है आपको हमको क्या चाहिए, एम एक्स प्लस सी चाहिए। तो एक्स के पे, पे, हमारा पहला क्या काम क्या है कि एक्स के बजाय हमको एम एक्स चाहिए, तो एक्स के बजाय हमने तीनों साइड एम से मल्टीप्लाई करके एम एक्स हमने पा लिया। अब क्या होगा कि ये एम एम कैंसिल हो जाएगा, ये एम एम कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा, therefore m a minus epsilon, m x is greater than m a minus epsilon less than m a plus epsilon. अब हमको क्या चाहिए, प्लस सी भी चाहिए फंक्शन के लिए, तो हम क्या करेंगे, तीनों साइड प्लस सी से प्लस कर देंगे, plus c m x plus c less than m a plus epsilon plus c. So हमको क्या मिल जाएगा कि m a plus c minus epsilon m x plus c and m a plus c plus epsilon. तो ये हमारा क्या होगा, एल हो जाएगा, ये हमारा एफ ऑफ एक्स है, आ गया, ये हमारा हो जाएगा L plus epsilon and L minus epsilon, और एल क्या होगा हमारा, L is equals to m a plus c. Therefore limit of m x plus c where x tends to a is equals to m a plus c, क्योंकि एल, तो एल की बजाय क्या है हमारा एम ए प्लस सी। तो होप करता हूँ कि आप इस दोनों एग्जाम्पल से definition of limit समझ गए होंगे, right limit of a function भी समझ गए होंगे, left limit of a function भी आप समझ गए होंगे, और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी वो भी मैंने स्टार्टिंग में एक्सप्लेन कर दिया था। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you very much.